जय हिंद दोस्तों, कल एक बच्चे का मेरे पास मैसेज आया, sir 2023 will be my second attempt. इस बार पेपर अच्छा नहीं हुआ, लेकिन 2023 किसी भी हालत में क्लियर करना चाहता हूँ, तो सर मैं कोचिंग लेने की सोच रहा हूँ, प्लीज़ गाइड मी। उस बच्चे को गाइड कर मेरे दिमाग में एक ख्याल आया कि यार ये समस्या तो हर बच्चे की है। जैसे ही एग्ज़ाम ख़त्म हुआ है, हर इंस्टीट्यूशन अपना कोई ना कोई कोर्स लॉन्च करने में लगा हुआ है। कोई 1 ईयर फाउंडेशन कोर्स, कोई 2 ईयर फाउंडेशन कोर्स, कोई अभी से टेस्ट सीरीज़ बेचने लग रहे हैं, जिसका कोई मतलब नहीं बनता। तो आपको उन लोगों से कोचिंग लेनी है या नहीं, मैं इस वीडियो के एंड में आपको ये क्लियर बताऊंगा उन सभी इंस्टीट्यूशन से कोचिंग लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। पूरा डिटेल एनालिसिस हम इस चीज़ पर करेंगे। तो कोचिंग लेनी है या नहीं, ये बात हम वीडियो के एंड में करेंगे। अभी हम अपने आज के मुद्दे पर आते हैं। ये वीडियो मेरा analytical session part 2 geography question analysis, जो कि UPSC CAPF AC 2022 में जितने भी geography के क्वेश्चंस आए हैं उनका एग्जैक्ट SOURCE मैं यहाँ पर बताऊंगा। मैं बताऊंगा कि कौन सी NCERT से क्वेश्चन पूछे गए हैं, किस NCERT को आपको आगे ध्यान से पढ़ना है, आपको मैं यहाँ पर बात करूँगा। इससे पहले हम लोग साइंस के क्वेश्चन एनालिसिस कर चुके हैं, जिसमें मैंने बताया था कि टोटल 26 क्वेश्चन जो साइंस में आए हैं उसमें से 23 क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ मात्र दो बुक से आए हैं। प्लीज़ उस वीडियो को देखिए और जानिए वो दो बुक कौन सी हैं।
तो अब हम अपने पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन जो है हमारा बात कर रहा है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। यहाँ पे दो स्टेटमेंट गिवन है और हमें बताना है कि ये दो स्टेटमेंट क्या ये सही हैं या गलत हैं। तो पढ़ लेते हैं एक बार। BRO is concerned with the construction and maintenance of roads in strategically sensitive areas. And दूसरे में कह रहा है कि BRO undertakes no clearance in high altitude areas. अब बहुत बच्चों को लगा होगा कि ये क्वेश्चन शायद कहीं करंट अफेयर से आया होगा, बट हो सकता है कि आप इसे करंट अफेयर्स की नॉलेज से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकें, बट मैं इसका एक एग्जैक्ट SOURCE आपके सामने रखता हूँ। ये क्वेश्चन आपकी क्लास ट्वेल्थ की NCERT India people and economy, जहाँ पे पेज नंबर 116 से पूछा हुआ है। मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ अदर रोड्स की बात की गई है और उसमें कहा है कि other roads include BRO. The Border Road Organisation was established in 1960 for accelerating economic development and strengthening defence preparedness through rapid and coordinated improvement of strategically important road along the northern and northeastern body, uh, border of the country. तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे जो स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट रोड्स, तो फर्स्ट स्टेटमेंट हमारा यहाँ से क्लियर हो जाता है कि इनका जो मेन काम है वो स्ट्रेटेजिकली सेंसिटिव एरियाज को कंस्ट्रक्ट करना है, राइट। अब हम अपना सेकंड स्टेटमेंट ढूंढते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि apart from the construction and maintenance of roads in strategically sensitive area. अब ये देखिए पहला स्टेटमेंट बिल्कुल लाइन बाय लाइन आपको यहाँ देखने को मिल जाता है, मिल तो इधर भी गया था बट यहाँ पर इसको और क्लियर देखने को मिल गया। मैं इसको एक बार क्लियर कर देता हूँ, ये थोड़ा गंदा हो गया, तो आप इसको एक बार यहाँ देख सकते हैं। Apart from the construction and maintenance of road in strategically sensitive areas. अब इसके अलावा इनका क्या काम है, the B R O also undertake snow clearance in high altitude areas. दोनों स्टेटमेंट यहाँ से क्लियरली हमें देखने को मिल जाते हैं। ये NCERT है आपकी class twelfth Indian people and economy page 116। इसके हिसाब से जो हमारा आंसर होगा ऑप्शन सी। अब हम नेक्स्ट पर चलते हैं। यहाँ आपका ये आंसर क्लियर हो गया होगा, आपको समझ में आ गया होगा कि ये करंट अफेयर से नहीं आपकी NCERT क्लास ट्वेल्थ से पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि which one of the following is not correct. अच्छा, ये नॉट पे ना बहुत फोकस करना, आप देखोगे कि CAPF में जितने क्वेश्चन आते हैं वो नॉट के ऊपर आते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इतनी जल्दी में रहते हैं कि वो क्वेश्चन को फोकस्ड वे से पढ़ ही नहीं पाते। एंड इस तरीके की कई सारी चीज़ों पे हम लोग कभी आराम से चर्चा करेंगे कि एग्जामिनर आपके साथ कैसे ट्रिक खेलता है। तो क्वेश्चन देखते हैं, the Gulf Stream is a warm ocean current. अच्छा, North Atlantic drift is a warm ocean current, Labrador current is a cold ocean current, California current is a warm ocean current. ये जो page number 120 class 11th fundamentals of physical geography, यहाँ पे एक पूरा चार्ट इन्होंने दे रखा है जिसमें ये समझा रखा है कि कौन से कोल्ड करंट है और कौन से वार्म करंट है। अब जो बहुत सारे बच्चे हैं ऑलरेडी फर्स्ट सेकंड अटेम्प्ट दे चुके हैं उनको तो ये चीज़ क्लियर होगी, बट ये कुछ नए बच्चे जिनको नहीं पता कि ये क्वेश्चन वाकई बहुत आसान है और ये सारी चीज़ें पेपर से पहले ही क्लियर रहती है कि ऐसे क्वेश्चन आने की पूरी संभावना है। तो यहाँ पे इस चीज़ के बारे में पूरा डिफाइंड है। इसमें आप देख लेंगे कि जो डॉटेड वाली हैं वो कोल्ड करंट हैं एंड जो नॉन डॉटेड हैं वो वार्म करंट हैं। और आप यहाँ देखेंगे कैलिफोर्निया करंट जो कि डॉटेड है तो वो एक कोल्ड करंट है, ये कोल्ड करंट है। इस वजह से ये जो स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट हमारा डी, ये गलत हो जाता है, ये वार्म करंट नहीं, ये कोल्ड करंट है। ठीक है, नेक्स्ट पर चलते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following statement is correct with reference to the normal lapse rate. अब ये नॉर्मल लैप्स रेट अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जबकि इन्होंने सिर्फ एक बेसिक सी चीज पूछी है जो कि आपको पता ही होनी चाहिए। तो नॉर्मल लैप्स रेट में क्या होता है कि जैसे ये सरफेस है, हम सरफेस से जितना ऊपर हाइट पर जाते हैं हमारा जो टेम्परेचर है वो रिड्यूस हो रहा होता है।
मतलब हाइट जितनी बढ़ेगी उतना टेम्परेचर रिड्यूस होगा, और ये होता है हमारे ट्रोपोस्फेयर में, ठीक है। तो इसको कहते हैं नॉर्मल लैप्स रेट। वहीं पे एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसे कहते हैं इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है एंड ये एक अलग इंपॉर्टेंट केस है जहाँ पे जो ये सिचुएशन है एकदम अपोजिट हो जाती है। तो इसको हम बाद में देखेंगे, अभी हम अपने क्वेश्चंस पे आते हैं। तो हमारे क्वेश्चन में पूछा है कि जो ये नॉर्मल लैप्स रेट है इससे रिलेटेड जो चीज़ है वो क्या सही है। तो इसका स्टेटमेंट पहला ही सही होगा जहां पे कहा है कि temperature is highest at the ground level and decrease with increasing attitude, altitude. तो जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे हमारा जो टेम्परेचर है वो डिक्रीज होगा एंड ये आपको गिवन होगा क्लास इलेवेंथ की fundamentals of physical geography page 81, जहां पे आपको इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर समझाया गया है। तो क्योंकि जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो यही है जहां पे क्वेश्चंस बनते हैं, बट इन्होंने बहुत ही नॉर्मल सी चीज़ पूछ ली जो कि है नॉर्मल लैप्स रेट, जहां पे temperature decrease with increasing in elevation, it is called normal lapse rate. ठीक है, अब, अब क्या हो सकता है कि आगे क्वेश्चन ये इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर पे पूछ ले, तो कैसे क्वेश्चन उसी जगह से आसपास से बनते हैं ये सब मैंने समझाया हुआ है अपने टेलीग्राम ग्रुप में। मैंने उसमें ये चीज़ साइंस पढ़ाते समय समझाई है कि जो आपका अगला क्वेश्चन जो बनने वाला है इन फ्यूचर नेक्स्ट पेपर में, वो कहीं और से नहीं वहीं आसपास से बनेगा जहां से पहले क्वेश्चन आया हुआ है। अगर ये क्वेश्चन नॉर्मल लैप्स रेट से पूछ लिया है तो हो सकता है कि अगली बार वो इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर पूछ ले। ठीक है, तो आप इसके आसपास की चीज़ें जो इस पैराग्राफ में दी हुई है वो इन फ्यूचर 2023 के लिए ध्यान से इस पर पढ़ेंगे। चलिए हम नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्रफ एंड रिज। अब ये क्वेश्चन कायदे से तो ये Geography में ही काउंट होगा, बट इसी तरीके की इंफॉर्मेशन आपको साउंड चैप्टर में भी मिलती है, क्योंकि वहां पर भी ट्रफ के बारे में एक्स-, चीजें डिस्क्राइब की गई हैं। तो अगर मैं यहाँ NCERT की बात करूं तो क्लास नाइन्थ, अच्छा ये क्लास नाइन्थ, इस बुक से इंपॉर्टेंट कोई बुक नहीं है आपकी Geography में। खैर ये नाइन्थ तो मतलब ठीक है, नाइन्थ कहते हैं एंड इलेवेंथ कहते हैं, और मैं इन दो बुक्स को अलग-अलग नहीं पढ़ता हूँ क्योंकि क्या है कि नाइन्थ छोटा भाई है और इलेवेंथ उसी का बड़ा भाई है। जो नाइन्थ में चीज़ें दी हुई हैं वही थोड़ा सा और एक्सप्लेन करके इलेवेंथ में दी हुई हैं। तो ये दो बुक हैं, ninth and eleventh, most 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 important books in geography. और अगर आपको नहीं यकीन होता तो मैं आपको प्रूफ के साथ अभी आगे दिखाऊंगा। तो ये class ninth contemporary India page 30 पे एक स्टेटमेंट गिवन है, अगर आपने ITCZ के बारे में NCERT में पढ़ा होगा, that the intertropical convergence zone is a broad trough of low pressure. तो ये जो ट्रफ होता है वो लो प्रेशर का होता है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट हमारा ये कह रहा है कि elongated area of low pressure, तो ये ट्रफ है लो प्रेशर का होगा और रिज होगा वो हाई प्रेशर का होगा।
ठीक है, तो यहाँ से हमारा ये भी क्वेश्चन क्लियर होता है। हम नेक्स्ट पे आते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि Ganga water is being shared at Farakka with which one of the following countries. करने को तो ये इजीली बहुत बच्चों को पता होगा डायरेक्ट कि ये बांग्लादेश है, बट, uh, मैं आपको फिर भी, बहुत सारे बच्चे हैं जिनको नहीं पता होता इन सब चीज़ों के बारे में क्योंकि वो बिल्कुल न्यूली, uh, प्रिपरेशन में आए हुए होते हैं, तो मैं फिर भी आपको ये एक सोर्स दे देता हूँ जिससे कि आप इन क्वेश्चनों के लिए भी मिसगाइडेड ना हो कि कोई शॉर्ट नोट पकड़ा रहा है तो आप भाग के जाके उनके शॉर्ट नोट्स खरीद लें। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, आपका एग्जाम मैं लिख के दे सकता हूं, लिख के आपका एग्जाम अगर कुछ क्लियर कराएगा वो है NCERT। जितने भी बच्चे शॉर्ट नोट्स के पीछे भागते हैं ना, मैं लिख के दे सकता हूं कि ये शॉर्ट नोट्स कभी आपको सक्सेसफुल नहीं कराएंगे। शॉर्ट नोट्स आपने टॉपर से जरूर सुना होगा कि शॉर्ट नोट्स बनाइए, शॉर्ट नोट्स पढ़िए, बट आप लोग उस जर्नी को भूल जाते हैं जो उस शॉर्ट नोट्स तक पहुंचती है। आप क्या करते हैं, आप डायरेक्ट शॉर्ट नोट्स की तरफ भागते हैं, जबकि ये एक पूरी जर्नी है। आपको इस पूरी जर्नी को फॉलो करना पड़ेगा और फिर शॉर्ट नोट्स की तरफ जाना पड़ेगा, और किसी और के बनाए हुए शॉर्ट नोट्स नहीं, आपके खुद के बनाए हुए शॉर्ट नोट्स, तब जाके वो आपको सक्सेसफुल कराएंगे। तो मैं जो भी नए बच्चे हैं, जो भी मुझसे गाइडेंस की बात करते हैं, मैं उनको सबसे पहली सलाह ये दूंगा कि शॉर्ट नोट्स के पीछे कभी मत भागना। जिंदगी में आपको सफलता सिर्फ मेहनत से ही मिलेगी। ये जो आप छोटे-छोटे शॉर्ट ट्रिक्स का इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो यहाँ करते हों चाहे वो अपनी लाइफ में करते हों, आपको कभी सफलता नहीं मिल पाएगी इस तरीके से। मेहनत करनी ही पड़ेगी, उसके बिना कुछ नहीं है। और अगर आप ऑथेंटिक सोर्स का इस्तेमाल करते हैं तो मेहनत आपको और जल्दी मिलेगी। तो मैं इस क्वेश्चन को बता रहा था, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा हुआ है कि जो फरक्का बैरेज है वो किस कंट्री में जाके जो गंगा वाटर है वो शेयर करता है। तो इसका सिंपल जो आंसर अगर आपको NCERT में ढूंढना है तो क्लास नाइन्थ कंटेम्प्ररी इंडिया पेज 20, वहां पे आपको ये इजीली अवेलेबल हो जाएगा कि Ganga flows eastward till Farakka in West Bengal, और वहां से थोड़ा सा आगे flows southwards into Bangladesh. Detail में हम लोग बाद में बात करेंगे कभी अगर हम NCERT पढ़ेंगे तो। अब नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि which one of the following is a part of Deccan plateau? Aravalli hills, Karbi Anglong, Shivalik hills, Vindhyan hills. अब देखिए इसमें दो ऑप्शन तो यहीं एलिमिनेट हो जाते हैं, अरावली हिल्स और शिवालिक हिल्स, ये तो पार्ट हो ही नहीं सकते हमारे डेक्कन प्लेट्यू के। अब ऑप्शन जो कि बच्चे जिसमें कंफ्यूज थे, अब पता नहीं मुझे क्यों कंफ्यूजन था विंध्यान हिल्स और कार्बी एंगलोंग हिल्स में, तो मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं, विंध्यान हिल्स तो डेक्कन प्लेट्यू का पार्ट हो ही नहीं सकता। आप देखेंगे विंध्यान हिल्स के आसपास ही जितनी भी चूना पत्थर और सीमेंट की फैक्ट्रीज हैं वो सिर्फ विंध्यान हिल्स और उसके आसपास ही हैं, क्योंकि जो विंध्यान हिल्स का पूरा एरिया है वो लाइमस्टोन बेस्ड एरिया है। तो वहाँ डेक्कन प्लेट्यू जो कि एक सॉलिड रॉक है, जो कि एक इग्नियस रॉक है, उसका तो कोई मतलब ही नहीं बनता वहाँ पर। और इसका आंसर कार्बी एंगलोंग हिल्स क्यों होगा, पहले तो मैं आपको SOURCE से बता दूं, क्लास नाइन्थ कंटेम्प्रेरी इंडिया पेज 12, तो यहाँ पर क्लियरली मेंशन्ड है the Deccan plateau, an extension of the plateau is also visible in north east, north east, locally known as Meghalaya Karbi Anglong plateau and north Cachar hills. अब ये बात मैंने आपको जब मैं साइंस आपको करा रहा था तो मैंने तब भी समझाई थी कि एग्जामिनर वो क्वेश्चन बनाता है, वो क्वेश्चन उठाता है जो एक एक्सेप्शन है। तो एक्सेप्शन हमेशा क्वेश्चन बन के आते हैं और ये एक एक्सेप्शन है कि डेक्कन प्लेट्यू पूरा हमारा साउथ, साउथ, साउथ इंडिया में पड़ता है और इंसान सोचता है कि नॉर्थ ईस्ट में डेक्कन प्लेट्यू का क्या मतलब है। तो यहाँ पर जो ये आंसर गिवन है आप इसको एक बार पढ़ लेंगे, इनकी डिटेल में बाद में बात करेंगे, नहीं तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, जहां पर इन्होंने तीन स्टेटमेंट दिए हुए हैं। एक स्टेटमेंट में ये जेट स्ट्रीम्स के बारे में बात कर रहे हैं, दूसरे में इल नीनो और तीसरे में भी इल नीनो। अच्छा, ये दोनों जो एक जेट स्ट्रीम है और ये इल नीनो है, ये दोनों GEOGRAPHY के बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं, इनकी क्लियरिटी होनी ही चाहिए आपको। अब देखिए जेट स्ट्रीम जो कि एक प्लेनेटरी विंड है, अब इस विंड का सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है कि ये एक वेस्टर्ली विंड है। इन्होंने कहा है कि the jet stream are high altitude easterly wind. तो जिसने अगर इस चीज़ को पढ़ा होगा, खैर मैं NCERT क्लास नाइन्थ कंटेम्प्रेरी इंडिया पेज 28 एंड 30, ये 28 एंड 30 थोड़ी स्कैटर्ड इन्फॉर्मेशन है क्योंकि ये दो चीज़ें हैं, इल नीनो और जेट स्ट्रीम। तो जेट स्ट्रीम यहाँ पे देखो कहा गया है the upper air circulation in this region is dominated by westerly flow an important component of the this east is the jet stream. ठीक है, आगे देखते हैं। These jet streams are located approximately over 27 to 30 degree north latitude, therefore they are known as subtropical westerly jet stream. अब जिसको पता होगा ना कि NCERT में क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं, वो ये चीज़ छोड़ ही नहीं सकता, ना तो ये जेट स्ट्रीम और ना ही ये इल नीनो, क्योंकि इससे इंपॉर्टेंट कुछ है ही नहीं इस टॉपिक में। इल नीनो को देखते हैं, यहाँ पे कह रहा है कि El Nino phenomena in which a warm ocean current that flows past the Peruvian coast. अच्छा, ये एक लाइन में हमारे दोनों स्टेटमेंट सही हो जाते हैं। El Nino is a warm ocean current and El Nino appears along the Peru coast. तो इसके अकॉर्डिंग बस हमारा जो ऑप्शन वन है क्योंकि वहाँ वेस्टर्ली विंड्स होगा, ये गलत हो जाएगा, तो इसका आंसर हमारा होगा टू एंड थ्री। ठीक है, हम अच्छा ये नाइन्थ क्लास के NCERT में पेज ट्वेंटी एट थर्टी पर आप देख लेंगे। अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि arrange the following passes from the west to east direction. अब ये पासेज है, देखिए मैप्स में कुछ स्पेसिफिक चीज़ें हैं, मतलब एक लिस्ट है, करीबन होगी पंद्रह बीस चीज़ों की, आपको वो लिस्ट तैयार करके रखनी है। जैसे स्टार्टिंग में आपका जो करंट हुआ, पासेज हुए, माउंटेन्स हुए, रिवर्स हुई, है ना, अ, ये स्ट्रेट्स हुए, इस तरीके की इंडियंस में भी, इंडियन Geography में भी एंड वर्ल्ड Geography में भी एक पूरी लिस्ट है, आपको वो लिस्ट को रेडी रखना है। चांसेस हमेशा रहते हैं कि पेपर में, चाहे वो कोई भी पेपर हो, दो से लेके तीन क्वेश्चन आपके फंसने ही वाले हैं, और वही आपको यहाँ देखने को मिला होगा। एक हम करंट का जो क्वेश्चन है वो उस लिस्ट में से हो जाता अगर आपने बनाई होती, और दूसरा क्वेश्चन ये जो पासेस का है, तो इसको एक बार देखते हैं। तो यहाँ पासेस में वेस्ट टू ईस्ट इसको लगाना है, तो बारालाचा, शिपकिला, जालिब और बोमडीला। तो वैसे तो ये बहुत ईजी है अगर थोड़ा बहुत जिसको आइडिया है, बट मैं NCERT class ninth contemporary India page eight यहाँ पे मैं दिखाना चाहूँगा आपको, आप इसको ध्यान से देखिएगा थोड़ा सा, मतलब ये निकालना बहुत मुश्किल। ये रहा बारालाचला, ये रहा शिपकिला, ये रहा आपका बोमडीला। तो अगर मैं वेस्ट टू ईस्ट की बात करूं तो बारालाचला सबसे आगे है, फर्स्ट नंबर पे आ जाएगा। शिपकिला उसके बाद आता है, सेकंड नंबर पे शिपकिला आ जाएगा, आंसर इसी से आ जाएगा one two three four. And जो जेलेपला है वो इधर कहीं है, इन्होंने मेंशन नहीं किया हुआ, एंड बॉमडीला सबसे एंड में आता है। तो ये वन टू थ्री फोर इसका आंसर होगा। ठीक है, इसका लिस्ट आप लोग आगे ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए चीज़ें रेडी कर लेंगे, मैं आपको एक टॉपिक्स बता दूंगा, आप कहेंगे तो मैं लिस्ट भी आपको हेल्प करूंगा बनाने में। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब यहाँ पे इन्होंने पूछा है कि इंडिया के वो स्टेट जो लैंडलॉक्ड हैं और do not have an international boundaries. खैर ये वैसे तो सिंपल क्वेश्चन है, but, uh, class ninth contemporary India page five जहाँ पे एक मैप है, आप इसको एक तरीके से आप इसको यहाँ से भी कंसीडर कर सकते हैं। तो ये मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना एंड, uh, हरियाणा, झारखंड, तो ये पांच स्टेट हैं जिसमें आंसर हमारा हो जाएगा बी, छत्तीसगढ़, हरियाणा, झारखंड, मध्य प्रदेश एंड तेलंगाना। अब जैसा कि इसका कोई बुक से लेना देना नहीं है, बट मैंने फिर भी बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट में जो बात इस क्वेश्चन में इन्होंने एक तरफ टाइप ऑफ प्लेन दिया हुआ है, दूरी, दूसरी तरफ कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर दिए हुए हैं। अब ये प्लेन जो है भाबर, भागर, खादर, डेल्टा, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है class ninth contemporary India page eleven and twelve, तो पेज 11 में जो मेंशन है भाबर, तो यहाँ जो मेंशन है कि deposits pebbles in a narrow belt of about 8 to 16 kilometer in width lying parallel to the slope of the Shivalik is known as Bhabar. तो ये पेबल्स और ग्रेवल्स, मतलब ये कंकड़ पत्थर जो होते हैं, ये भाबर वाले जो प्लेन एरिया होता है वहाँ पर मिलते हैं। तो, तो ए का हमारा हो जाएगा 3। एंड इधर मेंशन है Bhangar, the soil in this region contains calcareous deposit locally known as kankar. तो मतलब भांगर जो है हमारा किससे एसोसिएटेड है, कंकर से। तो भांगर के लिए हमारा आ गया कंकर। तो ए का 3, बी का 4, आंसर इससे भी क्लियर हो जाएगा। एंड ये खादर डेल्टा के बारे में भी इंफॉर्मेशन गिवन है, यहाँ खादर के बारे में और डेल्टा थोड़ा मेंशन होगा, बट मैंने आपको बता दिया कि ये क्लास 9 कंटेम्प्रेरी इंडिया पेज 11-12 से पूछा हुआ क्वेश्चन। तो नेक्स्ट पे चलते हैं। ये क्वेश्चन अब चलिए पहले इसको पढ़ ही लेते हैं। इसमें ग्रेट सर्कल के बारे में कहा गया है, उस पर 4 स्टेटमेंट हैं। इसमें कह रहा है कि every great circle divides the earth into equal halves, every circle, every great circle is a circumference of the earth, great circles mark the longest travel routes between location on the earth surface. अब ये जो बाकी सारे स्टेटमेंट है ये यहाँ पे गिवन है। It is the largest circle and divides the globe into 2 equal halves. And जो रॉन्ग स्टेटमेंट है, जो ये जो स्टेटमेंट सी है, ये हमारा मेंशन है यहाँ, the great circle it represents the shortest route. ये क्या रिप्रेजेंट करता है, शॉर्टेस्ट रूट, और हमें क्या दिया हुआ है, द लॉन्गेस्ट रूट। बस यही आंसर है इसका। अब इसका सोर्स जो है मैंने जानबूझ के नहीं लिखा है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। Practical work in geography page 36, ये 11th का एक और बुक है जहाँ पे हम प्रैक्टिकल मैपिंग वगैरह से रिलेटेड वर्क करते हैं। बट मैं बिल्कुल भी नहीं कहूँगा कि आप इसको जाके अब पढ़ें। बहुत से टीचर होंगे, बहुत से लोग होंगे जो अब ये दो क्वेश्चन इस तरीके के आए तो अब ऐसा ना हो कि सब बच्चे इधर की तरफ मूव करने लगे अब कि हाँ नहीं अब हम इस किताब को भी पढ़ेंगे। बिल्कुल भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये क्वेश्चन आपसे हो गया है तो बहुत अच्छी बात है, थोड़ा सा ये इसमें कॉमन सेंस से भी किया जा सकता था। तो अगर ये हो गया था तो बहुत अच्छी बात है, नहीं भी हुआ तो ज़रूरी नहीं है कि सारी चीज़ ही आपको करनी है पेपर में। आपको 250 में से 250 मार्क्स नहीं ला के देने, आपको सिलेक्शन चाहिए बस, वो भी स्मार्ट एफर्ट्स के साथ। एफर्ट्स तो लगाने पड़ेंगे नो डाउट, बट स्मार्टली, गधा नहीं बनना है। नेक्स्ट पे चलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मैप्स से रिलेटेड है। ये भी क्लास, अ, जो हमने भी ये देखा प्रैक्टिकल वर्क इन geography, इसी बुक से रिलेटेड क्वेश्चन है। आप इसको अगर देखना चाहेंगे तो इसमें सर्च कर सकते हैं, बट कोई मतलब नहीं बनता। खैर वैसे तो ये कॉमन सेंस से भी हो जाएगा, क्योंकि थर्ड स्टेटमेंट कह रहा है कि map can not show route from one place to another. तो मैप अगर रूट नहीं दिखाएगा तो फिर दिखाएगा क्या? तो थर्ड अगर मैं हटा देता हूँ, आंसर हमारा आता है सी।
ठीक है, तो इस बुक को पढ़ने मत बैठ जाना, कोई फ़ायदा नहीं है। उन बुक को अपनी रेडार में लाइए जो बुक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहाँ से मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जहाँ से एक दो क्वेश्चन पूछा जा रहा है और उसके लिए अगर आप पचास सौ हज़ार पेज पढ़ेंगे so it does not make sense. Next पर चलते हैं। ये यहाँ सी पोर्ट्स के बारे में बात हो रही है। पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि चार मेजर पोर्ट्स हैं। अब ये चार सुनते ही ना स्टेटमेंट पहला तो वही इंसान काट देगा जिसने थोड़ी बहुत भी पोर्ट्स के बारे में जानकारी होगी। तो पहला स्टेटमेंट ये हटाइए, ये हटाइए, हमारा आंसर बी और डी में से होगा। अच्छा, पता है बहुत सारे क्वेश्चन को आप एलिमिनेशन टेक्निक से भी कर सकते हैं। ये बहुत, ये एक बहुत ही लाजवाब टेक्निक होती है एलिमिनेशन टेक्निक, जिसने उस पर कमांड पा ली ना और वो पानी ही पड़ेगी। मान लीजिए कट ऑफ होती है 115, आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, हर बच्चा जिसका सिलेक्शन नहीं हुआ वो बोलेगा कि यार 110 बन रहे थे, यार 112 बन रहे थे, यार 114 बन रहे थे। मतलब मैं देखता हूँ कि 50% बच्चे, 50% से ज़्यादा बच्चे उस 115 के आसपास ही होते हैं और उसको क्रॉस नहीं कर पाते। आपको पता है इसका सबसे बड़ा रीज़न क्या है? एलिमिनेशन टेक्निक। क्योंकि अगर वो एलिमिनेशन टेक्निक वो समझ जाए तो ऐसे कई सारे क्वेश्चन हैं जो उसको नहीं भी आते थे फिर भी उसने कर दिए। यही टॉपर की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ होती है। आपने सुना होगा सिविल सर्विस examination में बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा 30 से 40 क्वेश्चन के आंसर पता होते हैं, जो वो श्योरिटी से के साथ कह सकते हैं कि हाँ ये 30 टू 40 क्वेश्चन ये मेरे को आते हैं, चाहे वो कितना भी पढ़ा लिखा तुर्रम खां क्यों ना हो। अब सिलेक्शन तो मिनिमम 50 तो करने ही पड़ेंगे, तो उसके बाद जो 10 से 20 क्वेश्चन जो किए जाते हैं वो डिसाइडिंग फैक्टर होते हैं उस बच्चे के सिलेक्शन के। और वो जो 20 क्वेश्चन होते हैं वो, वो 20 क्वेश्चन जो होते हैं वो पूरे बेस्ड होते हैं उस एलिमिनेशन टेक्निक पे। इस एलिमिनेशन टेक्निक का बहुत बड़ा रोल है आपके सिलेक्शन में। शायद आपको अभी तक किसी ने बताया नहीं होगा, पर जिसको ये एलिमिनेशन टेक्निक पता है उसका सिलेक्शन आसान हो जाता है। जिसको ये एलिमिनेशन टेक्निक पता है वो यहाँ पे तो नहीं अटकने वाला कि मेरे 114 आ रहे थे, मेरे एक नंबर से रह गया, मेरा दो नंबर से रह गया, क्योंकि आपको क्रैक करने में बहुत हेल्प करेगा। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो आप नहीं आते हुए भी आप सिर्फ इस एलिमिनेशन टेक्निक से कर देंगे। कभी इन फ्यूचर हम लोग इस पर बात करेंगे बहुत अच्छे से, तो अभी हम लोग आगे चलते हैं। तो इस क्वेश्चन को हम कर रहे थे, इसमें अभी पूरी बात नहीं हुई हमारी कंप्लीट। तो यहाँ पर आप देखेंगे पहला जो सेकंड स्टेटमेंट और थर्ड स्टेटमेंट में, ये यहाँ पे आपकी class twelfth India people and economy page 128 में मेंशन्ड है कि at present India has 12 major ports and 200 minor ports. ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट यहाँ गलत हो जाता है।
सेकंड कह रहा है कि the major ports, in case of the major port the central government decide the policy and place regulatory functions and the minor ports are there whose policy and functions are regulated by state government. ये सीधा NCERT में दिया हुआ है और NCERT से आए हुए क्वेश्चन अगर आप गलत करेंगे तो सिलेक्शन पाने में आपको बहुत मुश्किलें होंगी। तो इसका आंसर जो है हमारा 2 एंड 3 हो जाएगा, साफ मेंशन आपको मैंने दिखा दिया। नेक्स्ट पे चलते हैं। अब ये क्वेश्चन है, स्टेट बताना है जहां पर मोर देन 50% एरिया इज अंडर झूम कल्टीवेशन। खैर इसका आंसर मैं बताऊं तो मिजोरम है। एंड ये इस तरीके से NCERT में कहीं गिवन तो नहीं था, बट NCERT में ये झूम कल्टीवेशन और उससे एसोसिएटेड स्टेट्स के बारे में जरूर दिया हुआ है कि it is jhuming in north eastern state like Assam, Meghalaya, Mizoram, Nagaland. तो ये जो कुछ स्टेट्स बताए हुए हैं जहाँ पे जूमिंग कल्टीवेशन होती है, बट मोर देन 50% एरिया इसके बारे में कहीं मेंशन नहीं है, बट इसका आंसर जो है मिजोरम होगा। तो ये क्लास 10th कंटेम्प्रेरी इंडिया पेज 34। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि ऑपरेशन फ्लड, बहुत लोगों को पता होगा, बट वही कई सारे बच्चे जो न्यूली ग्रेजुएट होके इस एग्ज़ाम की तैयारी करने आते हैं उनको इन सब चीज़ों के बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं होती, तो वो बेटर देन इधर उधर भागें। मैं आपको क्लियर कर दूं, ये 42 पेज नंबर 42 कंटेम्प्रेरी इंडिया क्लास 10th, यहाँ पे क्लियरली मेंशन है कि वाइट रिवॉल्यूशन ब्रैकेट में ऑपरेशन फ्लड। सब छोटी मोटी चीज़ें आपको पढ़ते हुए हमेशा ध्यान रखना है, फोकस बहुत ज़रूरी है इस टाइप के क्वेश्चंस को पकड़ने के लिए आपको NCERT में। Next, which of the following is a tributary of Brahmaputra river. Brahmaputra river की ट्रिब्यूटरी पूछ रहा है। सिंपल है वैसे, आंसर इसका मानस होगा। और इन सब चीज़ों के बारे में थोड़ा डिटेल से पढ़ना है, क्या रिवर सिस्टम है और कौन-कौन सी अदर ट्रिब्यूटरी होती हैं, जैसे यहाँ मानस दिया भी हुआ है, तो वो सब आप क्लास 11th इंडिया फिजिकल एनवायरनमेंट पेज 26 पे पढ़ लेंगे। देखिए NCERT से बाहर कुछ भी नहीं आया हुआ है सिवाय कुछ क्वेश्चंस को छोड़ के, जिनको हम हमेशा, अ, एक अलग कैटेगरी में रखेंगे, जो अगर आप थोड़ी बहुत इधर उधर की इंफॉर्मेशन से अगर कर ले जा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं भी कर ले जा रहे हैं तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो जैसे कि एक ये क्वेश्चन हमारा है, इसका मुझे एग्जैक्ट सोर्स नहीं मिला क्योंकि ये हो सकता है कि, अ, एनवायरनमेंट की किसी दूसरी बुक से हो, Geography में तो नहीं मेंशन है कहीं। एंड, अ, सेम ये सॉलिफ्लुकेशन, सॉलिफ्लुकेशन के बारे में मतलब करने को तो ये क्वेश्चन थोड़ा आप, आपकी नॉलेज से हो जाएगा, बट ये कहीं एग्जैक्ट आपके NCERT में नहीं गिवन है। आ, तो इन, अच्छा, इनका इसका आंसर फॉरेस्ट कैनोपी होगा एंड इसका आंसर परमाफ्रॉस्ट रीजन होगा। एंड एक ये क्वेश्चन है जिसका एक टेबल तो मेंशन है जियोलॉजिकल टाइम पीरियड का, बट वहाँ पे कहीं पे भी ये मार्सुपियल्स के बारे में नहीं मेंशन है कुछ भी। और मैं आपको इसका आंसर फिर भी बता देता हूँ, लोअर क्रिटेशियस होगा।
तो फाइनली अब हम कंक्लूजन की बात करते हैं। इस एनालिसिस का कंक्लूजन क्या निकला? कंक्लूजन ये है कि हमारी नाइन्थ क्लास की जो NCERT है कंटेम्प्रेरी इंडिया पार्ट वन, उसमें से सात क्वेश्चन देखने को मिले हमें, सेवन क्वेश्चंस। तो इसका मतलब वो क्लास नाइन्थ कंटेम्प्रेरी इंडिया वो बहुत इंपॉर्टेंट बुक हो जाती है, और पहले भी थी, बट अब आपको देखने को मिल रहा होगा कि कितनी इंपॉर्टेंट बुक है। टेंथ कंटेम्प्रेरी इंडिया पार्ट टू से हमें दो क्वेश्चन देखने को मिले। क्लास इलेवेंथ में जो दो NCERT हैं, दो क्वेश्चंस देखने को मिले, सेकंड में एक question. Twelfth India people and economy, उसमें भी दो क्वेश्चन मिले हमें देखने को। एंड जो एक नई चीज़ ऐड हुई है प्रैक्टिकल वर्क इन Geography, उसमें भी दो क्वेश्चन देखने को मिले। एंड अदर्स जो डिफरेंट सोर्सेज से हमने जो हमें नहीं मिल पाए NCERT से, वो दो से तीन, जो हमेशा आप कहीं भी देखेंगे, हमने साइंस में भी देखा, दो तीन क्वेश्चन हमेशा ऐसे रहेंगे जो आपको शायद NCERT में ना मिल पाए। ठीक है, तो ये था आपका पूरा एनालिसिस कि किस बुक से कितने क्वेश्चन हमें हमारे एग्जाम में पूछे गए। अब इसमें क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है, वो सब अभी आप अपने अकॉर्डिंग फाइनलाइज कर सकते हैं। बाकी मैं जब 2023 की एक स्ट्रेटजी जब मैं डिस्कस करूंगा तब मैं उसमें सारी बुक एक बार फाइनल करूंगा, तो वहां मैं बताऊंगा क्या बुक पढ़नी है और क्या बुक छोड़नी है। ये हमारा पूरा सेशन ख़त्म। तो थैंक यू हमारे। अच्छा अच्छा स्टार्टिंग में हमने गाइडेंस की बात करी थी कोचिंग के लिए। अच्छा, ये देखो, इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए अगर मैं साफ शब्दों में एक बात कहूँ तो आपको किसी भी कोचिंग की ज़रूरत नहीं है। अब बिग नो, कोई कोचिंग आपको इस एग्ज़ाम को क्रैक नहीं करा सकती। मैं सीरियसली बोलता हूँ आपको, मुझे कोई डर नहीं है किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूशन वालों से, क्योंकि मुझे सिर्फ आप लोगों को गाइड करना है और आप लोगों के माइंड को क्लियर रखना है। तो मैं बोलूँगा कि आप किसी भी कोचिंग के चक्कर में ना पड़ें, सिर्फ और सिर्फ आपका पैसा बर्बाद होगा और थोड़े समय बाद आपको ये रियलाइज़ होगा कि हाँ यार सर सही बोल रहे थे, ये तो सिर्फ पैसे लूटे जा रहे हैं। अच्छा, अब अगर कोचिंग नहीं करना तो करना क्या है, क्योंकि करना तो कुछ पड़ेगा, सिलेक्शन कैसे होगा, वो क्या करना है, उसके लिए मुझे थोड़ा समय दीजिए, क्योंकि आप देख रहे हैं ये पूरा एनालिसिस तैयार करने में मुझे तीन दिन लग गए। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आपको बेस्ट टू बेस्ट वे में गाइड कर सकूं, मैं आपको एकदम exact cut to cut source बता सकूं कि ये अगर एग्ज़ाम क्रैक होगा तो कैसे होगा। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ 22 का एनालिसिस, मैं 2010 से लेके 2022 का एनालिसिस कर ही रहा हूं और करता ही रहता हूं।
आप हमारे telegram channel पे जाएंगे, achievecapf सर्च करेंगे टेलीग्राम पे, तो आपको हमारा टेली-, telegram channel दिखेगा। वहाँ पर मैंने साइंस का बच्चों को 2010 से लेके जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं सबको एक चैप्टर वाइज फॉर्म में विद सोर्स NCERT की कौन सी बुक से, कौन से चैप्टर से, कौन से पैराग्राफ की कौन सी लाइन से कौन सा क्वेश्चन आया हुआ है, मैंने सब दिखाया हुआ है, विद प्रूफ दिखाया हुआ है। आप जाके देखिए, आपको भी पता चलेगा कि आखिर चीज़ें कोचिंग से नहीं होंगी, होंगी तो सिर्फ NCERT से होंगी और वो भी सेल्फ स्टडी से होंगी। तो एक फुल प्लान, एक फुल स्ट्रेटेजी 2023 के लिए आपको करना क्या है, उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा, क्योंकि सर बहुत एनालिसिस की ज़रूरत पड़ती है इन सब चीज़ों के लिए। अब चाहता तो मैं भी एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद एक 2023 के लिए फाउंडेशन बैच, ईयर बैच और, अ, कॉम्प्रिहेंसिव, कॉम्प्रिहेंसिव, अ, पैकेज और पता नहीं क्या-क्या निकाल देता, बट आप खुद देखिए कि किसी भी इंस्टीट्यूशन ने अभी तक ये एनालिसिस किया कि 2022 में क्वेश्चन जो पूछे हैं कहाँ से पूछे हैं, अगर ट्रेंड चेंज हुआ है तो क्या चेंज हुआ है, अगर पेपर टफ आया है तो कितना टफ आया है, कुछ किया? बस वही जो करते आ रहे हैं वही दोबारा किया। ये गलती बिल्कुल नहीं करनी। ये लोग क्या ही मैं बताऊं। तो बस आप लोग समझदार हैं, मैं आपको गाइड हमेशा करता रहूँगा और सही डायरेक्शन में गाइड करूँगा। बस आप लोग बने रहिए। और हाँ, अगर आप लोगों को कोई स्पेसिफिक एक वीडियो चाहिए कि आपको 2023 की तैयारी के लिए कोचिंग चाहिए या नहीं चाहिए, या फिर नहीं भी चाहिए तो कैसे आप तैयारी करेंगे, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आपके कमेंट्स आप अकॉर्डिंग मैं और भी ज़्यादा जल्दी काम करने की कोशिश करूँगा, क्योंकि आपके कमेंट, आपके लाइक, आपके, अ, Share से हमारा जो मोटिवेशन है वो बहुत बढ़ता है। तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ Share करें। मैं जो चीज़ दे रहा हूँ सर, बहुत मेहनत लगती है इस चीज़ में, आसान नहीं है। तो आप लोगों का सपोर्ट चाहिए मुझे आगे इस फील्ड में बने रहने के लिए। बाकी तो थैंक यू, जय हिंद, पढ़ते रहिए और फिर मिलेंगे एक अच्छी एनालिटिकल वीडियो के साथ। Bye bye.